तो हाई एवरिवन एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी का स्वाय क्लासेस पर तो जैसा कि आपको पता है हमने क्लास 12 की इंग्लिश का भी कोर्स स्टार्ट कर रखा है जिसमें पनोरमा बुक के हमने साथ लेशन कंप्लीट कर लिये हैं तो उसी कड़ी में हम आज नेक् एक्ट प्रनंशियेशन होता है मेजाई नकी मागी और मेगी तो आप ध्यान रखें इस बात को अब जो यह मेजाई है इसका मीनिंग क्या होता है तो इसका मीनिंग होता है दा वाइज परसंग दूसरा मीनिंग और हम ले सकते हैं इसका तू चूज दा मॉस्ट सुटेबल दोनों ही मिनिंग इसके सटीक है अब इस लेशन का जो राइटर है वो है ओ हैंरी सब कुछ स्क्रीन पर मेंशन कर रहा है मैंने देखते रही है और नौट्स भी बनाते रही है ताकि एक्जाम से पहले आप उसको रिवाइज अच्छे से कर सके अब इस लेशन के कुछ इस में मुस्ति इंपोर्टेंट ने वो दो ही है पहला है जिसका शौट नाम जिम भी दूसरा में इसमें डेला बहुत ही बजय बारहाऊ स्वायुड है और नेक्स्थ पॉइंट है इस लेशन में उनको बारे में जिक्रि किया गया और दो नूसरा है क्वीन और शेवा इसमें एक साइड केरेक्टर भी है तो जो साइड केरेक्टर है वो है मेडम सैफरोनी उसकी एक पारलर की शौक होती है इस लेशन में नेक्स पॉइंट है कि जो डेला और जिम है दोनों के पास इस लेशन में अपनी अपनी प्रोपर्टीज शू की गई है जो बहुत ह कीमती बहुती सुन्दर है डेला की जो प्रोपर्टी है वो है उसके घने लंबे बाल और जो जिम है जिम की प्रोपर्टी है उसके गॉल्डन की वाच जो उसके दादा की थी उसके दादा ने उसको पिता को दिया और पिता ने जिम को दिया नेक्स पॉइंट है इस लेशन का चैम्स डिलिंगम उसकी अर्णिंग जो है वो शो की गई है इस लेशन में 30 डॉलर्स पर वीक पहले लेकिन बाद में यह जो इंकम है वो कम हो जाती है और 30 से 20 डॉलर पर वीक रह जाती है नेक्स पॉइंट है इस लेशन में डेला के पास केवल 1.87 डॉलरी होते हैं जो उसने बहुत पारगेनिंग करके सेव किये थे वह जिम्स के लिए एक शानदार गिफ्ट खरीदना चाती थी लेकिन उसके पास पेसे बहुत ही कम थे 1.87 डॉलरी थे इसलिए वो जो राशी थी इसको तीन बार काउंट करती हो क्योंकि वो सोचती है कि कास ये पैसे जादा हो पैसो की कमी होने की वज़े से डेला ने अपने जो सुंदर सुंदर यूटिफुल बाल थे वो मेडम सैफरोनी को 20 डॉलर में सॉल्ड कर देती है ताकि वो जिम्स के लिए एक शानदार गिफ परचेज कर सके डेला ने उन पैसों से फिर जिम के लिए एक शानदार प्लेटिनम चैन खरीदी जो उसकी गॉल्डन वोस के लिए बिल्कुल शूटेबल थी जिम भी कहां कम रेने वाला था तो वो भी डेला के लिए एक शानदार गिफ्ट खरीदना चाहता था इसी होती है रतनों से जडित्वा उसके लिए खरीदी लास्ट पॉइंट है इसका कि जिस दिन इस लेशन में जो घटनाय घटित हुई थी वो था 24 दिसेंबर का दिन क्योंकि अगले दिन क्रिसमस दे था और क्रिसमस के दिन ही वो दोनों एक दूसरे को शानदार गिफ्ट देन चाहते थे अब इस लेशन की कहानी को हम समझने का प्रियास करते हैं इस वीडियो के माध्यम से तो यह जो कहानी है जिम और जो डेला है दोनों एक दूसरे को गिफ्ट देने का प्रियास करते हैं और इस गिफ्ट देने की जो प्रता है प्रचलन है उसी के ऊपर यह कहानी चलती है लेकिन हमारे माइंड में क्योश्चन आना चाहिए कि यह जो गिफ्ट लेने देने की परंपरा है यह कैसे चली कब चली क्यों चली तो कहा जाता है इस बारे में कि जब इशू मसी का जन्म हुआ था उस समय जब जो बुद्धिमान वेक्ति थे तीन उन तीनों बुद्धिमान वेक्ति को जब यह पता चला कि इशू मसी का जन्म हुआ है तो वो तीनों उनके लिए एक शानदार शूटेवल गिफ्ट लेकर जाते हैं और तभी से यह प्रम्परा का प्रारंब हुआ था उसी प्रम्परा को फोलो करती हुए जिम एंड डेला दोनों एक दूसरे को गिफ्ट देना चाहते थे इन एवरी कंडिशन देन वोटेवर हैपन्स भड़ते हम आज इस लेशन की कहानी की और क्या कहती है कि इसमें जो डेला है वो डेला से ही कहानी का प्रारंब होता है 24 दिसंबर से इस कहानी की शुरुवात होती है 24 तारिक के दिन डेला जिम को एक शांदार गिफ्ट देने का सोचती है लेकिन वो उसके पास जो मनी प्रोब्लम थी उसी के वज़े से वो थोड़ा अपसेट हो जाती है और जो उसने पैसे एक अधर मटिरियल का परचेज करने जाती तो परतेक शोप की पर से वो बहुत ज़्यादा बारगेनिंग करती और जितना हो सकता था उसमें से उतने पैसे बचाने का प्रियास करती इस परकार से उसने थोड़े थोड़े पैसों को बचा कर ये 1.87 डोलर एकत्रित किये थे प्रियास किया अब गिफ्ट देना है तो पैसे की तो आउसकता पड़ नहीं है लाजमी बात है तो उसने जो पैसे एकत्रित किये थे उन सभी पैसों को वो काउंट करती है और काउंट करने पर उसको पता चलता है कि उसके पास केवल और केवल 1.87 डोलरी थे जिससे गिफ् सफम oppressOR केश्ट करती है तो उन पैसों को वोच तीन बार काउंट करती है वह इसलिए चायद हो जाए उससे गलती हो काॉंटिंग करने में वह बार-बार काउंट करती है अ बढ़े यह बट रिसल्ट फैंग संदों अब वह इतने कम में को बहुत दूखी हो जाती है फिन को दे बहुत दूखी हो जाती है और विस्तर पर लेड़ जाती है विस्तर पर लेड़ जाती है और सोचती रहती है कि अब जिम को वह शांदार गिफ्ट कैसे देगी उसके मायन में तरह तरह के विचार आते रहते हैं और बहुत अफसेट होती है लेकिन थोड़ी देर के बाद वह उठती है और उसके घर का जो मिरर था उसके सामने अपने दू उससे उसको कुछ डोलर की अर्निंग हो जाएगी और उससे वह जिम के लिए एक ग्रेंड गिफ्ट परचेज कर सकेगी तो यहीं सोचकर वह त्रन परवाव से रेडी होकर हैट लगा कर लिकल पड़ती है मेडम सैफरोन के ब्यूटी पालर के पर ठीक अब ब्यूटी पर जैसे ही जाती है तो वह उससे बोलती है कि वूट यू लाइक तू बाई माई हैयर तो मेडम सैफरोन उससे बोलती है लेट मी फॉस्ट चेक यूए हैर दैन आई विल आंसर यू तो वह हैट उड़ताती है और अपने हातों में डेला के बाल जो थे उसको हातों में लेक चेक करती है और देखती है कि वाकई ये बाल तो बहुत घने लंबे और सुन्दर है वो बिना सोचे समझे तरंट परभाव से उसकी प्राइस बताती है 20 डॉलर के मैं आपको इन बालों के लिए 20 डॉलर दूंगी तो डेला तरंट परभाव से एगरी हो जाती है और बोलती है ओके डन इट तो 20 डॉलर तो वो हो गए और 1.87 डॉलर उसके पास थे अब टोटल जो मनी थी उसके पास हो गई 21.87 डॉलर अब इतने डॉलर में अच्छा कासा गिफ्ट वो खरीद सकती थी इसलिए वो वाँ से तरंट परभाव से रवाना हो गई और परतेक्ट शोप पर उसने एक शांदार गिफ्ट खोजने का प्रियास किया दर बदर भटकती रही शोप टू शोप जाती रही और सोचती रही के जिन के लिए कौन सा गिफ्ट शूटेबल रहेगा परन्तु अनफॉर्चुनेटली उसको कोई गिफ्ट सूजता ही नहीं और वो हताश हो जाती ह लेकिन लास्ट में फिर वो एक शोप पर जाती है और वहां उसको एक प्लेटिनम की चैन नजर आती है वो चैन को देखते हैं उसके माइंड में बात आती है कि यह जो चैन है वो जिम के घड़ी के लिए ही बनी है क्योंकि जिम जो था उसके पास गॉल्डन की वोस थी और उसमें लेदर का चेन लगावा था इस वज़े से और वो चेन थी वो भी फटी टूटी थी इस वज़े से उसको टाइम देखने में बड़ी शर्मिंदगी मैसूस होती थी अब जब भी उसको समय देखना होता था तो वो चुपकर अपने पोकेट से वोच को निकालता और टाइम देखता क्योंकि उसको शर्मिंदगी होती थी गड़ी तो इतनी शानदार है बट उसका जो चैन है पट्टा है लेदर का वो बिलकुली जीविशी नवस्ता में है इसलिए डेला ने उसके लिए यह प्लेटिनम की वोच परचेज की थी और वह सोचती है कि जब जिम इस गिफ्ट को देखेगा तो बड़ा खुश होगा और वह चैन को लेकर तुरंद परवाव से अपने घर पर आ जाती है लेकिन डेला जब घर पहुंचती है तो वह सोचती है कि अब जिम जो है अब उसको पहले की भाती प्रेम करेगा या नहीं करेगा क्योंकि अब उसके वो लंबे गने सुन्दर बाल नहीं रहे यहीं सोचकर वो थोड़ी अपसेट हो जाती है और सोच मगन-विचार-मगन हो जाती है इधर जो जिम थे वो भी एहीं सोच रहा था कि करल क्रिस्मस दे है और क्रिस्मस दे के दिन गिफ्ट का एक्षेंज किया जाता है इसलिए वह भी डेला के लिए एक शांदार गिफ्ट लेना चाहता था तो जिम के पास जो गॉल्डन वोच थी वही उसकी प्रॉपर्टी थी उसके लावा उसके पास कोई पेशा नहीं था इसलिए अब क्या हुआ कि जो डेला थी डेला की ख्वाइस थी कि उसने तो तोटोई शेल के रत्न जडित पाम देखे 01 जिससे वह अपने बालों को सवार सकती थी और सुन्दर बना सकती थी उनको वह खरीदना चाहती थी तो सोचकर जिम ने वही टोटोई शेल के जो रत्न जडिति कॉम्स थे वह परचेज किये उसको गिफ्ट देने के लिए अब दोनों ने एक दूसरे के लिए गिफ्ट ले लिया जब जिम शाम को सही समय पर घर आता है तो वह डेला को देखतार एकदम शौक डो जाता है उसके चे कि गुस्से के एक्सप्रेशन है या किसी और चीज के एक्सप्रेशन ने वह बिल्कुल कंफ्यूज allons चाती है इसके छेरे के एक्सप्रेशन को देख कर लेकिन जीव उस से कहता है कि यह जो मेरे एक्स वह आपको अभी समझ नहीं आएंगे लेकिन जब मैं आपके लिए गिफ्ट लाया हूं उस गिफ्ट को देखने के बाद आपको समझ आएगा कि मेरे चेहरे के यह एक्सप्रेशन ऐसे क्यों थे अब जिम जाब डेला को वह शांदार ग्रैंड गिफ्ट उसको डेला को देता ह है तो वह जैसे उसको खोल कर देखती है वह बहुत दुखी भी हो जाती है और खुश भी हो जाती है कि दुखी से लिए होती है क्योंकि जो गिफ्ट उसके लिए लाया गया है अब वह वह चीज उसके पास नहीं रही क्योंकि बालों को सवार ना चाहती थी वह उनी कौम से लेकिन अब उसके पास वो बाली नहीं रहे और खुश इसलियों नहीं होती थी है वो कि उसकी इच्छा थी कि वो टोटोई से रत्न जड़ित कौम उसको मिल जाए ताकि वो सुन्दर सुन्दर बालों को और सुन्दर बना सके उससे सवार कर बट वो इस बात को छोड़ कर जिम से कहती है कि जिम सी यू डॉन्ट वरी मेरे जो बाल है बहुत तेज गती से ग्रो करते हैं तो वो बहुत जल्दी वापस बड़े हो जाएंगे और फिर वो कॉम्स में काम आ जाएंगे इसी बात में फिर अचानक उसे याद आता है जिम में आपको देना तो बूली गयी तो आपका गिफ्ट वह जब उसको गिफ्ट देती है तो वह जो प्लेटनम के चैन थी तो वो भी उसी की सेम कंडिशन होती है जो कंडिशन डेला की गिफ्ट को पाकर हुई थी क्योंकि दोनों ने एक दूसरे के लिए घिफ्ट खरीदे उन च खरीद दा गोल्डन वोच के लिए लेकिन उसके पास गोल्डन वोच नहीं रही उसने उसको बैच दिया और बेच कर टोटोई शेल के रत्म जड़ित कॉम्स खरीद लिए और इधर से जो डेला थी डेला ने अपने सुन्दर बाल थे उनको बेच दिया और एक प्लेटिनम की चैन खरीद ली ताकि वो जिम उसको अपनी वोच में लगा सकी तो इस परकार से इस कहानी का जो टाइटल है विलकुल शूटेबल है क्योंकि मेजाई जो है उसका मिनिंग क्या बताया था मैंने तू चूज दा मौस्ट सूटेबल गिफ्ट तो दोनों ही एक दूसरे के लि क्योंकि दोनों ने ही अपने प्रेम के अपने प्रेम को भार देने के लिए अपनी जो महत्वपूर्ण प्रॉपर्टीज थी दोनों ने अपनी महत्वपूर्ण प्रॉपर्टीज को बेच दिया उसके बारे में एक बार भी नहीं सोचा केवल सोचा तो अपने प्रेम के ब पर क्योंकि जो गिफ्ट उन तीनों वाइज मैंने ये शू को दिया था बिल्कुल शूटेबल वही शूटेबल गिफ्ट ये दोनों एक दूसरे को देते हैं अपनी मत पूर्ण प्रोपर्टीज को खोकर और फिर जिमु से कहता है कि अब हमको ये दोनों गिफ्ट जो है एक और रग देने चीए क्योंकि हमारे पास अभी इनका कोई उप्योग नहीं है और हमें अब भोजन करना चाहिए और अब भोजन के टेबल लगा दो इसी के साथ ये कहानी समाप्त होती है तो उमीद करता हूं मैं राज महावर के द्वारा जो आपको ये कहानी एक्स्प्लैन की गई है वो जरूर आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो चेलन को सस्क्राइब करो वीडियो को लाइक और शेर कर दो बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि नेक्स वीडियो का नाटिफेकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो तो मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में तब तक जैहिन जै भारत